पॉल्वार पर तो वही समय खर्बावार की इससे प्रभावबी बचाते में कैसे हैं सावनका का जोहार हो या विरक्समन या इदूल पर या इदूल अगा जैसे तो जोहार ही की चपने में आ रहे हैं बगए एक परकों पीपे वर्ष बड़ी सच्छा में लोग अपने आसपास की मजज़ों और इकारी की नमाज अधार में में पेड़े है लेकिन इस वर्ष कोरों विमारी के कारण सरकार गाइडने के रहार के वल पांच लोगी इकार अपने लाखों मजज़ों में की दुलग पांफी नमाज अधा करें और नमाज अधार के और फांवरी कृभवाण ही कोरण सरकार माज़ों म apology पार्सी और अन्य उगाना भी अपील कर रहे हैं। हम लोगों को मालू है। कि इस वक्त करोना वायरस चल रहा है। लॉग डाउन चल रहा है। और इस बीमारी से बचने के लिए हमारी खुद की दुमेदारी है। जैसा कि हमें मेडिकल गायलाइंस और प्रिशासन कादेशे की सोशल डिस्टेंसिक का पारन करें। भी न लगाएं। और मज़ी रीदगा पर भी भी न लगाएं। गरों पर रहकर अल्हा की अबादत करें। और इस बीमारी से निजात के लिए खुदा से दुआ करें। कि हम सब और हमारा मुल्क इस बीमारी से महफूद रहे। और जल्द से जल्द बीमारी का फात्मा हो। आपसी भाइचारा हम चानती के खायम रखें। और दावाम पर धियान न दें। और मैं सभी लोगों को इती हुगारवा प्रेश करें। नहमद हुआ नुसल्ली अला रसूलिह करीं। अम्मा बाद। वहुद बिल्लाजी में श्युक्वान उबदीन। बिस्मिल्लह रख्मान उग्राहीम। वहुद बिल्ली अर्भ्डिका वल्हाद। वहुद बिल्लाजी में मुहम्म्मद आलम रजा खानूरी खादिम तद्रीज वलकिता मर्चदी मनर्था एहल सुन्त अज्मिल्हूं। आवाम की बारगा में एक अप्रिश करता हूँ। चन्द महीनों से हम लोग करोना वाइरस का मुकाबला कर रहे हैं। हुकुमत अपना काम कर रही है और आवाम को अपना पर्द अदा करना है। आवाम का हसीर मुबारिक मौका है। सुबाई हुकुमत ने अपनी गाइड लैंग जाई करती है। मरकदी मदर्सा एहल सुन्दत अज्मिल्हूं के नाजिम आला हदर्स पारी मुहम्द तंदीम अश्रसा कुबला अज्मली के हुक्म के मताबिक मैं कौम मुस्लिम से यकिन कर रहा हूँ। जिस तरह तमाद मुस्तनमान भाईयों ने गुदिष्टा नमाद अदा की अमनों सुकुम के साथ। इसी तरह हालात के पेशे नज़र हपईयो अदा की नमाद अदा करें। उसके बाद साहिबान निसाब पुर्बानी का एहतिमाम करें। गरीबों की इमदाथ और मदारित का ताउन करना ना भूलें। आम रास्तों पर और चौराहों पर खुले में पुर्बानी से परहिज करें। पुर्बानी की वीडियो बगारा ना बनाएं। ना पोटू खीचें। किसी भी तरह हालात को बिगड़ने ना दें। अफवाव पर बिल्कु ध्यान ना दें। बिस्मिल्लाहि रर्रह्मान इज्वाफीर। नहमद हुआ नुसल्मु अला हभीब जिल्करीम। मैं मुहम्मद सुलेमान इश्रफ खामीदी। शहेद इमाम इड़ा संभल। जिला संभल के मुसल्मानों को एदु अज़ात के तालुफ से कुजूरी मालूमात। इहतियातें बताना जूरू समझता हूँ। शासन की गाईड लाइन पर अमल करके जिस तरहां मस्जिदों में नमाजों की अदाइगी से परहेस किया। वो खुद अपने आप में इसाल है। मजीद मुसल्मानों ने अपनी दानिशमंगी और मौामला फहमी का जो सबसे बड़ा नूमूना पेश किया। वो इदु फित्र की नमाज इगाह में नपढ़कर नमाज चाष्ट अपने अपने धरों में अदा करके किया। अब जब के ईदे कुर्बा का तहवार फस अगस्त बरोज हफ्ता मनाया जाएगा। कुरोना की महामाली अपने शबाब पर है। और यूपी में हफ्ता और इकवार को लवडाउं भी रहता है। हमारे जिले में कुरोना से मुतासिब लोगों की संखिया लगभग एक हजार तक पहुचने वाली है। मरीजों की दियात्ती की वज़ा से शहर संभल में इस्थापित आरजी हॉस्पिटिल भी नाकाफी हो गए है। इन हाला के चलते हैं। कुरबानी के ताल्ब से मुसलमान परेशान हैं किस तरह कुरबानी हो। हाला के इसमें परेशान होने की जूरूद नहीं। क्यूंके पुलिस प्रिशासंने कुरबानी के ताल्ब से जो गई टायम जाई जाड़ी की है। उसमें मस्जिदों में चंड लोग फिजिकल डिस्टेंग के साथ ईब अधा की नमाज अधा कर सकते हैं अब जुरुम्त है कि एक मर्तबा फिर सारे मुसल्मान एक जिम्मेदार शेहरी होने का मुझाहरा करें और ईब अधा की नमाज मस्जिदों में सिर्फ पांच लोग ही पड़ें और बक्या लोग अपने अपने घरों में नमाज चाश अदा करें रहा कुर्बानी का मसला तो अजब इत्वाक है कि इस मर्तबा खुद कुछ ना अखिबत अंदेश मुसल्मानों की तरफ से ये मुहीं चलाने की कोशिशे बेजा की नहीं कि इस साल कुर्बानी की रखम गलीबों में तफ्सील की जाएं याद रखें कुर्बानी की बजाएं जुरूरत मंदों की मदद कर रधान गलत फहनी पर मदनी हैं पिरशासर की हिदायत के मताबिर आप अपने अपने घरों के अंदर या किसी महफूज जगा पर कुर्बानी करें पिते वर्ष जहां बेखौफ होकर लोग अपने तोहार मना रहे थे वह नजारा इस कोरोना महमारी में आज नजर नहीं आएगा पिते वर्षों की यादों को ताजा करते हुए बुद्धी जीवी वर्ग भी लगातार अपील करते हुए उस वक्त को याद करते नहीं ठक रहे हैं पितने भी वाजार है उसको भी एंसे होती आ जा रहा है कि जो उप्रापर के गाइडलाइन है उसकी गंतर करते ही पुलें अनावते रूप से कोई इभाद नाई रहे है उसाहीं वो उस तरीके से खुले रहे है जिस तभी वो यह दाइप किया जा रहा है कि जो फेसमास उसको लगाकर रखनें जो एक और 88 कारवाई की जा रही है और तभी शेट में नाका जे बैरियर है उसको लगाकर के बाकाइदा चेकिंग अभियान चलाए जारा है लगाता है अभियान जारी रहेगा फूरे जंतर सं झाल झाल